Hello everyone, good afternoon. आज है 20 अप्रैल और मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ weekendanalysis. दोस्तों नमस्कार। दोस्तों मैं एक छोटा सा चेंज कर रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। आ, मैं हर शनिवार एक स्पेशल वीडियो लेके आता हूँ था, आ, जहाँ पे मैं कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज देने की कोशिश करता था। बट मैंने डिसाइड किया है कि मैं अब दो ही शनिवार और बेटर वीडियो आपके लिए बनाऊंगा, क्योंकि अभी समय की थोड़ी कमी हो रही है, काम भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो उस पर भी ध्यान देना है। देखिए वीडियो बनाने में मेहनत तो लगती है, जितना भी आप बात कहें, और आपको तो पता है ना मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, मेरा ये फुल टाइम काम नहीं है। तो हम ऐसा कुछ करेंगे, ईलर्न मार्केट्स के अंदर में दो फेस टू फेस जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो, अ, जिस शनिवार, जिस फ्राइडे फेस टू फेस आएगा उस शनिवार मैं वीडियो नहीं रिकॉर्ड करूँगा, और बाकी दोनों शनिवार जो है एकदम कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज किसी एक टॉपिक पे देने की कोशिश करूँगा। In the meanwhile weekendanalysis करते रहेंगे, तो शनिवार को रिलीज़ करेंगे, कभी संडे को रिलीज़ करेंगे, डिपेंडिंग करता है मैं कब रिकॉर्ड कर पाता हूँ। और, अ, छोटे-छोटे वीडियोस एक दो मिनट के छोटे-छोटे मार्केट ओरिएंटेड जो चर्चा है, जो मैंने लास्ट भी कुछ-कुछ वीडियो डाले थे, वो मैं डालता रहूँगा, ताकि अपना जो मार्केट का भी मेरा जो सोच है उसको मैं आपके साथ अपडेट करता रहूँ। तो चलिए डिस्कशन चालू करते हैं मार्केट का। मार्केट का डिस्कशन चालू करते हैं तो ऑब्वियसली हमको War और ये सारी चीज़ों का भी माइंड में रखना चाहिए, because ultimately socio political एक इम्पॉर्टेंट पैरामीटर होता है जो मार्केट को इम्पैक्ट करता है। बट, uh, एक प्रॉब्लम मुझे लगता है इसके अंदर में कि कितना ट्रैक करें, किसको ट्रैक करें, कितना इंफॉर्मेशन कहाँ से लेके आए, because हर तरह का इंफॉर्मेशन हमको, हमको मिलना इतना ईजी नहीं है। There are many many people who have better access to information than what we are. In fact मैं आपको एक स्लाइड शेयर करना चाहता हूँ और एक बात मैं आपके साथ करना चाहता हूँ। I hope, uh, you will like that conversation. Uh, मैंने प्रेजेंटेशन में इसको यूज़ किया था, अगर आपने मेरा पुराना वीडियो देखा होगा तो आपने वो देखा होगा कि, uh, जो behavioural finance है, ये जो साइंस है, uh, बहुत ही डीप साइंस है, और जो इंसान behavioural finance को, uh, अच्छे से स्टडी कर ले, उसके अंदर अच्छे से घुस जाए, तो वो शेयर बाजार के हर एक्शन को प्रेडिक्ट कर सकता है, राइट। तो, अ, जब मैं एमबीए कर रहा था तो हमने एक, अ, थ्योरी पढ़ी थी, efficient market hypothesis. Efficient market hypothesis क्या बोलता है कि मार्केट एफिशिएंट्स होते हैं और सारे इंफॉर्मेशन जो है वो मार्केट के अंदर में होते हैं, वेयर एज, uh, behavioural finance कहता है कि मार्केट एफिशिएंट नहीं होते हैं। तो ये मैं टेक्स्ट पढ़ता हूँ, आप इसको ध्यान दीजिएगा। Under the tenets of behavioural finance, markets are not always efficient. Human behavior moves market and not the universal information shared by the market participants. Prices do not always reflect all available information because behavioral biases can cause prices to remain too high or too low for longer periods. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मार्केट जो है वो इरेशनल होता है, इनएफिशिएंट होता है, और because ह्यूमन इमोशंस या ह्यूमन बायसनेस इन्वॉल्व है मार्केट के अंदर में, तो market can remain irrational for a longer time frame.
और इसीलिए शायद मार्केट के अंदर में अपॉर्चुनिटी आती है, क्योंकि मार्केट इरेशनल रहता है for a longer time frame. तो ये जो War सिनेरियो है या या कोविड हुआ या कुछ भी हुआ, ये एक्चुअली मार्केट के इरेशनलिटी को बढ़ाते हैं, ये इनको कम नहीं करते हैं। जैसे War हुआ, अब कई लोग डर गए होंगे, डरने के कारण क्या होता है कि आप इरेशनली एक्ट करते हैं because fear and greed है। War एक्सट्रीम फियर की तरफ हमको ले जाता है, ग्रीड जो है हमको एक्सट्रीम फियरफुल की तरफ ले जाता है। तो ये सब बातें आपको ध्यान रखनी चाहिए कि जब भी इस तरह के कोई भी एक्शन आएंगे, सोशो पॉलिटिकली या मार्केट ओरिएंटेड आएंगे, तो उसका इम्पैक्ट स्टॉक प्राइस पे होगा, जो कि इरेशनल हो सकता है और वहां पर अपॉर्चुनिटी आ सकती है। तो ग्लोबल मार्केट्स को अगर हमको स्टडी करना है ना, तो एक बात ध्यान रखिए कि अल्टीमेटली सारी बातें जो है वो मार्केट पहले से ही प्रीएम्प्ट कर लेता है। Market is very very smart. आप एकमात्र dollar index को अगर फॉलो करेंगे ना, तो आपको दिखने लग जाएगा कि dollar index कुछ वो बातें बोल रहा है जो शायद आपको मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं बोल रही है, जो शायद आपको पता भी नहीं लग पा रहा है कि क्या हो पा रहा है मार्केट में, है ना। तो dollar index जो है वो यहाँ से यहाँ जब था 103 का करीब, फिर ऊपर चलना चालू हुआ, फिर वो ऊपर गया, हल्का सा करेक्ट किया, फिर 104 का सपोर्ट लेके उसके बाद वापस ऊपर चलना चालू हुआ और अभी dollar index तकरीबन 106 के लेवल पे है। तो dollar index अगर 106 है, अप ट्रेंडिंग है, तो नेक्स्ट बड़ा लेवल जो dollar index का है, जो क्लियर कट ये चार्ट में एक सिंपल लाइन के थ्रू हम देख सकते हैं, वो है 106.70 के करीब। और हमेशा याद रखिएगा कि डॉलर जब ऊपर बढ़ता है, इसका मतलब कहीं ना कहीं कोई ना कोई रिस्क है, और वो रिस्क है इसीलिए ग्लोबल मार्केट्स के अंदर में अनसर्टेनिटी है। और जब अनसर्टेनिटी आती है तो हमको क्या करना चाहिए? जब हमको लाइफ में अनसर्टेनिटी आती है तो हमको क्या करना चाहिए? हमको कंजर्वेटिव हो जाना चाहिए, हमको अपने पैसे को प्रोटेक्ट कर लेना चाहिए। जैसे सपोज एक बात है कि कोई बड़ा बैंक है, उसमें वो बात चली है कि वो बैंकरप्ट हो जाएगा, तो आप सबसे पहला क्या काम क्या करेंगे? भागेंगे एटीएम मशीन और वहां पर जाके जितना कैश हो सके, जितना मौका मिले उतना विड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। तो जब भी आपको आपका दिल, दिमाग, मन, ये सब आपको एक बात कहें कि कुछ गड़बड़ लग रहा है, तो आप जाके थोड़ा पैसा साइड कर लीजिए। तो बेसिकली अभी का जो मार्केट है ना, वो कंजर्वेटिव होने का मार्केट है। कंजर्वेटिव का मतलब ये नहीं है कि हम सौदा ही ना करें, हम ट्रेड ही ना करें, हम इन्वेस्ट ही ना करें। ये मिसकंसेप्शन मत रहेगा, because ये करके कोई फायदा नहीं है, because पता ही नहीं है ना। अगर हमको यही नहीं पता है कि मार्केट गिरेगा तो हमको ये भी नहीं पता है कि मार्केट बढ़ेगा, राइट। तो मैथमेटिकली अभी कम पोजीशन से काम करना और काम को करते रहना, ये सबसे सेंसिबल डिसीजन है। और कम पोजीशन पे काम करने का जो आर्ट है वो मैंने आपको कई बार सिखाया है, कई बार सिखाया है। मैं आज फिर आपको एक वापस से सिखाता हूँ, हो सकता है रिपीट लगे कई लोगों को, पर करने दीजिएगा मुझे रिपीट, because bar bar repeat तो पापा भी करते थे, हैं रादर सॉरी, मेरे पापा तो अभी भी हैं मेरे साथ, मेरे को ब्लेस कर रहे हैं।
बार बार रिपीट तो पापा भी करते हैं और इसीलिए पापा करते हैं तो ही हम लोग सुधरे हुए हैं कि पापा रिपीट करते। तो मैं भी रिपीट करना चाहता हूँ ताकि आपको सही मैं अपनी तरफ से गाइडेंस दे सकूँ। तो ये है पचहत्तर मिनट का chart Nifty, Bank Nifty, mid cap और स्मॉल कैप। देखिए फॉल तो काफ़ी है, सेल ट्रेंड है, तो डेफिनेटली डोंट एक्सपेक्ट कि मार्केट फटाफट रिकवर करेगा from an indices perspective, but stocks के अंदर में काम है और काम चलते रहेंगे। मैं स्टॉक्स की बात करने के पहले एक बार ब्रॉडली मार्केट का व्यू बना ले रहा हूँ। तो कि मार्केट अभी मोटा मोटी नेगेटिव मार्केट ही है, सेल ऑन राइज का मार्केट है। और अगर मैं मार्केट का ब्रेथ को स्टडी करूँ, which is very important, by the way हमने एक छोटा सा चेंज कर लिया ब्रेथ में। यहाँ पर अब हमने सारे इंडाइसेस को डाल दिया। पहले खाली निफ्टी के डेट वाइज था, निफ्टी और Bank Nifty का, निफ्टी और निफ्टी फाइव, अब हमने सारे इंडाइसेस यहाँ डाल दिए। अगर आपको निफ्टी का चाहिए ब्रेथ तो आप इसके अंदर में अगर क्लिक करेंगे तो आप सीधा निफ्टी के अंदर में चले जाएंगे, उसका डेट वाइज आपको पूरा डेटा यहाँ पर अब मिल जाएगा। तो ये एक वैल्यू एडिशन हमने लेटेस्ट वर्जन ऑफ StockEdge में किया है। तो ब्रॉडली मार्केट का ब्रेथ देखोगे ना तो वो ना ओवरबॉट है ना ओवरसोल्ड है, मोटा मोटी वहीं पर ही हल्का सा निफ्टी में रेड आ रहा है, बट डरने वाली बात नहीं है। और एक्चुअली बहुत ज़्यादा रेड होता है ना तो मार्केट रिकवर भी कर जाता है। तो in in terms of broader market, but हाँ सेक्टर स्पेसिफिक अगर बहुत ज़्यादा रेड है तो इसका मतलब सेक्टर जो है वो पिटा हुआ है या पिट रहा है, तो उसके अंदर में हमको कॉन्ट्रेरियन नहीं जाना चाहिए। ब्रॉडर मार्केट का व्यू बनाएंगे तो कॉन्ट्रेरियन ठीक है, लेकिन सेक्टर का अगर व्यू बनाना है तो कॉन्ट्रेरियन हमको नहीं करना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल आईटी सेक्टर, या आईटी सेक्टर की हालत अभी खराब है तो हमको इसमें पैसे नहीं डालना चाहिए। पीएसयू बैंक्स देखिए धीरे धीरे ये बहुत ही घनघोर हरियाली से ये धीरे धीरे लाल का रिफ्लेक्शन आ रहा है, तो यहाँ पर अपने को अलर्ट हो जाना चाहिए। एफएमसीजी के अंदर में नेगेटिव है, मीडिया के अंदर में नेगेटिव, तो जो नेगेटिव सेक्टर्स हैं उनमें हमको लेने का काम नहीं करना है और जो पॉजिटिव सेक्टर है उन्हीं में हमको लेने का काम करना है। तो ये ब्रेथ का एनालिसिस कर दिया मैंने, मोटा मोटी फ्लैटिश ब्रेथ है from the overall market perspective. ठीक है, थोड़ा सा एफ आई का एक्टिविटीज को ट्रैक कर लें तो आप देखिए पिछले कुछ दिनों से उन्होंने सेल एक्टिविटी की है, कल उन्होंने थोड़ा बाइंग की है। वैसे एफ आई का डोमिनेंस जो है वो इंडियन मार्केट पे काफ़ी कम हो गया है, तो मैं नहीं चाह मैं मुझे नहीं लगता है कि इससे बहुत ज़्यादा मार्केट में इम्पैक्ट आएगा। लेकिन हाँ, एफ आई का जो डेरिवेटिव्स का डेटा है, उनका डेरिवेटिव पार्टिसिपेशन वो देखना बहुत ज़रूरी है। तो फ्यूचर का ओ आई अगर स्टडी करूँ मैं तो एफ आई जो है वो तकरीबन एक लाख कॉन्ट्रैक्ट्स को शॉर्ट करके बैठे हैं। हो सकता है वो कैश में लॉन्ग किए हों, बट फ्यूचर्स के अंदर में निफ्टी को शॉर्ट करके बैठे हैं। और अगर मैं ऑप्शंस का डेटा देखूं एफ आई का, तो you know call option के अंदर में इन्होंने हल्का सा पोजीशन बिल्ड किया है और पुट ऑप्शन के अंदर में इनका काफ़ी ज़्यादा पोजीशन है। इसका मतलब यहाँ पर ये पुट बेचने का काम कर रहे हैं। तो कई बार ये ऐसा करते हैं कि फ्यूचर बेच देंगे और पुट बेच देंगे, तो पुट बेचने से तेजी का माहौल हो गया और फ्यूचर बेचने से मंदी। तो ये सिंथेटिक काम करते रहते हैं और मोटा मोटी हमको कंफ्यूज करते रहते हैं। तो मेरी राय तो यही रहेगी कि आप dollar index को मेंटर बना लीजिए और उसी के आधार पे मार्केट के अंदर में एक व्यू बना के काम कीजिए, राइट। तो let's go back to the stock discussion. तो स्टॉक के अंदर में तो बहुत सारे तरीके अपन लोगों को पता ही है, लेकिन रिजल्ट सीजन है और रिजल्ट सीजन में बेस्ट तरीका होता है रिजल्ट्स को ट्रैक करना। तो मैं बहुत ही रिलीजियसली मार्केट के रिजल्ट्स को ट्रैक करता हूँ। तो कुछ कुछ स्टॉक्स है जिनके अंदर में काफ़ी एक्साइटिंग रिजल्ट्स आए। आप देखिए यहाँ पर रिलीज रिजल्ट्स में ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे, मतलब इस क्वार्टर का पिछले साल क्या रिजल्ट था उसके आधार पे परिवर्तन। मैं फोकस करता हूँ हज़ार करोड़ के ऊपर की मार्केट कैप की कंपनीज, ऑल्दो नीचे भी अपॉर्चुनिटीज मिल जाती है बट उनमें जनरली डेप्थ लिक्विडिटी कम होती है और फंसने का चांसेस होता है। जैसे HDFC AMC देखिए क्या ज़बरदस्त रिजल्ट इसके अंदर में आया। अब इसके अंदर चलते हैं अपने। यहाँ पर अगर मैं इसको क्वार्टरली देखूं तो रिजल्ट 695 करोड़ का इसका सेल्स है और प्रॉफिट जो है इसका पैट जो है 540 करोड़ का है, राइट। और इसको मैं अगर एनुअलाइज कर दूं, मतलब पिछले बारह पिछले चार क्वार्टर का मैं अगर समेशन करूं तो ऑन अ स्टैंडअलोन बेसिस और कंपनी का जो रेवेन्यू है पिछले पाँच चार क्वार्टर को हम ऐड करें तो करीबन 2600 करोड़ का सेल्स है, which is a growth of approximately 19%। देखिए कितना अच्छा ग्रोथ है इस साल इस कंपनी के अंदर में। और जो पैट है उसका भी ग्रोथ जो नजर आ रहा है वो है तकरीबन 36%। So fantastic performance by HDFC AMC। तो ये स्टॉक हमारे ट्रैकर में रहना चाहिए। तो हम यहाँ पर जो स्टार है उस स्टार को हम अगर क्लिक करेंगे तो हम, मैंने एक वॉच लिस्ट ऑलरेडी बना रखा है, आप भी बना सकते हैं वॉच लिस्ट माई स्टॉकेज में जाके, बट मैंने एक वॉच लिस्ट बना रखा है Q4 Results, यहाँ पर मैं इस स्टॉक को टैग कर देता हूँ। तो बेसिकली मेरा सोच यही है कि जितने भी स्टॉक्स हैं जिनके रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं उनको स्टडी करो। चाहे आप देखो HDFC bank है, ये बनारस होटल्स है, इसका रिजल्ट देखिए कितना अच्छा आया। देन यू हैव ये छोटी कंपनी में ये अमल लिमिटेड है। Amal limited is basically own by Atul, Atul group जो है वो ओन करता है। तो है छोटी कंपनी, लेकिन क्योंकि मैनेजमेंट ग्रुप बड़ा है तो इसलिए मैं इसको ट्रैक कर रहा हूँ। तो अमल लिमिटेड है। इलेकॉन इंजीनियरिंग है, देखिए रिजल्ट कितना अच्छा है, इसको मैं ट्रैक कर रहा हूँ। तो ट्रैक करने का सिंपल तरीका है कि आप अंदर जाइए और इसके अंदर में यहाँ पर जो स्टार है तो आप उस कंपनी को वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिए। तो उससे क्या होगा कि अपन लोग के पास में वो सारे स्टॉक्स आ जाएंगे जो उस वॉच लिस्ट के अंदर में एडेड है। So let's go there, let's go there, let's go there, Q4 Results. तो अभी इसके अंदर में 12 स्टॉक मैंने ऐड किए हैं और भी मैं कॉन्स्टेंटली रिसर्च करता जा रहा हूँ। तो ये मेरा इस क्वार्टर का रिजल्ट्स के स्टॉक हो गए, ओके। और बेस्ट तरीका क्या है कि एक बार ये स्टॉक्स आ गए आपके पास में तो ये डेटा को अब आप डाउनलोड कर सकते हैं लिस्ट ऑफ स्टॉक्स। तो यहाँ से आप एक्चुअली डिलीवरी डेटा में जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो let us download. कई लोगों ने ये भी बोला कि मुझे वॉच लिस्ट डाउनलोड करने का ऑप्शन दीजिए, तो देखिए यहाँ पर हम डिलीवरी डेटा के अंदर में आपको डाउनलोड ऑप्शन दे रखे हैं। तो वॉच लिस्ट के अंदर में डाउनलोड हुआ। अब वो सारे स्टॉक्स जो जो आपने वॉच लिस्ट में ऐड किया है वो आपको एक्सेल शीट के अंदर में यहाँ पर मिल जाएँगे विथ अ, यहाँ पर जो देख रहे हैं आप कॉलम के साथ में। ऑलराइट, तो ये जो लिस्ट है इसको मैं TradingView में अपलोड कर दूँगा। तो TradingView में चलते हैं और क्योंकि हम ये quarterly रिजल्ट पर ट्रैकिंग कर रहे हैं तो हम मंथली और वीकली चार्ट के आधार पे स्टॉक्स को ट्रैक करेंगे। तो let me create a new watch list here, नया वॉच लिस्ट बनाते हैं, Q4 results watch list, ताकि हम उन स्टॉक्स को ट्रैक करें जिनके रिजल्ट्स अच्छे थे क्वार्टर फोर में। और मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर दे रहा हूँ। तो वेयर is दी, इसको कॉपी करता हूँ। कुछ बीएसई के स्टॉक्स है, uh, वो uh, उनका कोड मिलता नहीं है, तो uh, कोशिश करता हूँ कि वो कोड, uh, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि StockEdge के अंदर में इस तरह से वो बीएसई का कोड आ पाए। अभी तो ये हो नहीं रहा है, तो अभी आपको ऐसे ही करना पड़ेगा और कुछ बीएसई के स्टॉक्स को प्रॉब्ली आपको मैन्युअली ऐड करना पड़ेगा। तो अभी इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ for for the simplicity of our discussions. या बजाज ऑटो को ऐड कर लेते हैं। परफेक्ट परफेक्ट। तो ये स्टॉक्स है जिनको मेरे को अभी ट्रैक करना है और जिनका रिजल्ट्स अच्छा है बेसिकली, और जो मेरे लिस्ट के अंदर में भी यहाँ पर है। तो अब इन पे ट्रेड कैसे करना है ये देख लेते हैं। तो let's see. तो इलेक्ॉन इंजीनियरिंग जो है ये फ्रॉम अ मोमेंटम पर्सपेक्टिव ये काफ़ी दिन से पॉजिटिव मोमेंटम में है और ये स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, इसने ब्रेकआउट यहाँ पर दिया है। तो बहुत बड़ा क्वांटिटी में नहीं, बट हाँ छोटा क्वांटिटी में इस स्टॉक को अपने को ऐड करना चाहिए बिकॉज रिस्क रिवॉर्ड इसका उतना ख़राब नहीं है। ऑल्दो भर चुका है काफ़ी, बट छोटा क्वांटिटी करने लायक है। जस्ट डायल के अंदर में देखें, वाह इसका चार्ट बहुत अच्छा है। देखिए ये मंथली यहाँ पर ब्रेकआउट दिया इसने और अच्छा इसके अंदर मोमेंटम आ गया है, तो जस्ट डायल देखा जा सकता है। नो रिकमेंडेशंस, जस्ट एक आपको समझाने के लिए मैं समझा रहा हूँ। ई I am एमको इलेक्ट्रिक जो है इसका भी देखिए ब्रेकआउट, मंथली ब्रेकआउट अभी आया है यहाँ पे, ऑल्दो ये भर चुका है। दिस इज इंटरेस्टिंग, यहाँ से इसको अपने मोमेंटम आया क्या, मोमेंटम भी है इसके अंदर में और यहाँ पर ये बढ़ा है, तो दिस इज इंटरेस्टिंग। ये सत्रह सौ पिचहत्तर के ऊपर है, तो दो सौ रुपये ऊपर है, लेकिन छोटा क्वांटिटी में इसको ट्राई किया जा सकता है। आनंद राठी, ये कांस्टेंट इसके quarterly results अच्छे आ रहे हैं, तो अगर आप ये क्वार्टरली वाला रिजल्ट्स पहले से कर रहे होते तो ये स्टॉक आप आराम से लेते। और इसके अंदर में ब्रेकआउट आया बट रिस्क रिवॉर्ड उतना फेवरेबल नहीं है, तो एक छोटा ही क्वांटिटी करना चाहिए। स्किपर जो है आ, स्किपर क्यों आया यहाँ पर? तो स्किपर दिख नहीं रहा मुझे। I don't know, there is some problem यहाँ पर, क्योंकि स्किपर तो नहीं है, इसको हटा लेते हैं। ओके, आईसीआईसीआई जनरल इंश्योरेंस, वाह, इसका भी स्ट्रक्चर देखिए कितना प्यारा है। तो रिस्क रिवॉर्ड इसका उतना बुरा नहीं है जितना बाकी लोगों का था, तो इसको हम ऐड कर सकते हैं, रीजनेबल क्वांटिटी जो हम करना चाहते हैं। HDFC AMC, ये बहुत दिनों से ईगल स्टॉक्स और हमारे रडार पे है, तो बहुत ही प्यारा स्टॉक है देखिए, एंड इसके अंदर में भी हम काम कर सकते हैं। बेसिकली आइडिया क्या है? आइडिया ये है कि वो स्टॉक्स में काम करो जिन स्टॉक्स के अंदर में अभी मोमेंटम है और fundamentally quarter on quarter basis पे ये स्टॉक्स अच्छा कर रहे हैं, तो आपका probability of success in these stocks will be very high. फिर भी देखिए रॉन्ग तो हम होंगे, दस में से हम छह बार या सात बार राइट हो जाएँगे, विल मेक मनी। और अपना जो फ्रेमवर्क है खुद का वो फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। आज मैंने आर एस फ्रेमवर्क पे आ, काम किया है तो मैं उसी को फॉलो करता हूँ। आप कुछ और फ्रेमवर्क पे काम करते हैं तो आप उसको फॉलो कीजिए। ऑलराइट, चलिए, thank you so much. I hope this video was useful and hopefully आप इसी तरीके से एक इंडिपेंडेंट मार्केट पार्टिसिपेंट का जो आपका जर्नी है इसको इसी तरीके से uh, चलते रहेंगे ताकि आप बेटर मार्केट पार्टिसिपेंट के रूप में अपने आप को तैयार कर पाए। Thank you, bye, have a great week days ahead और बस अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद।